प्रीविध्याच्योर चलिएगा आज का पेपर हम सुरू करेंगी आज का पेपर बहुत ही सांदार होने वाला है क्योंकि आज का पेपर जो है यह यह से मिलेगा सेक्शन ए से सेक्शन ए जो है पंद्रा नंबर में पूशा जाता है तो दिया भी गया है कि देखो रीड दा फॉलोविंग पैसेज निमलिकित पैसेज को पढ़िए गेरफुल यरे सावधानी पूरबग और और आंसर दा कुश्चन को उत्तर दीजिए जाट फॉलो जो पूशे गये या नीचे दिये गये तो नीचे दिये गये पुश्चनों के उत्तर भी देना है पैसेज क अगर पहली पढ़ लेते हैं तो इससे बहुत ज़्यादा लाब मिल जाता है अच्छा हम उत्तर आंसर जो है लिख सकते हैं देखिएगा मैंस लाइफ मानाव का जीवन नहीं मापा जाता है जिनों की महिनों की परसों की संख्या से नहीं नापा जाता है जो उसने जी लिया है मानाव का जीवन उसके द्वारा जीए गए दिनों महिनों और बर्षों की संख्या से नहीं देखा जाता है नहीं मापा जाता है मतलब ये ना देखो कि इस आदम ने कितना जी लिया, एक महीना, दो महीना, एक साल, दस साल, बीस साल, इस से जीवन तहनी होता है कि किसने कितना जीवन जी लिया है, लेकिन वाई देट लेकिन उसके द्वारा किये गए कारे और उसके द्वारा किये गए कारें से महा पाजाता है, बहुए, इसने किया, क्या है। अपने छोटे से जीवन में क्या कर लिया है। ऐसे तो लोग खाते पीते रहते हैं, पड़े रहते हैं। खाया वो खाया डले रहेंगी। खाया भी आखके श़दीर बढ़ा लेंगी। तो जी थोड़ी जीवन में जीवन नहीं क्या, ठीके, what is the real significance in life, is not the quality, quantity, quality means होता मात्रा, क्या होता है, मात्रा, but the quality of experience, experience means होता अनभाव, quality means गुडवत्ता या गुण, जीवन में भास्तविक महत्यो अनभाव की मात्रा से नहीं हो, बलकि उसकी गुणवत्ता से हो, जीवन में भास्तविक महत्यो हो, मात्रा से नहीं हो, for the quality of experience, बल्कि खुडबत्ता के गुणों से, अनभाव के गुणों से. A short life, चोटा सा जीवन, devoted to noble endeavors, is far more valuable than a long life. A short life, एक चोटा सा जीवन, more valuable, अधिक महत्पूण होता है. Than a long life, एक लंबी आयू से. To noble endeavor, यानि की योग कारियों के. तो महान या बड़े बर्सों के लंबे जीवन से, कहीं अधिक मूलवान नहीं होता है. एक चोटा सा समर्पित जीवन. या हम कह सकते हैं कि महान प्रयासों के लिए समर्पित, endeavor मीन सोता है समर्पित, एक चोटा जीवन. महान प्रयासों के लिए समर्पित, एक छोटा जीवन तोछ शिकारियों में बिताए गए सौसी अधिक बरसों के लंबे जीवन से कहीं देख मूर लिवाग है ओवर अ ओवर अ हंड्रेड यर स्पेंट इन त्राइवल पर्शिष्ट गलव सौसे अधिक बरसों के लंबे जीवन से भी लिव इन दिर्स, हम कामों के लिए जीते हैं and not in years, बर्सों में नहीं जीते हैं, मतलब हम बर्सों में नहीं जीते हैं, कामों के लिए जीते हैं, नोबल दिर्स, योग काम, इस्प्लेंडड आइडिया, सांदार विचार and fine sentiments और सांदार तरित्र भावनाय, constitute the real glory of character, वास्तविक तरित्र की महमा and not a length of fine time has lived in the world. इस दुनिया में जीने की आवधी, one has lived in this world, जो इस अंसार में रह चुका है. महानकारे, सांदार विचार और अच्छी भावनाय, तरित्र की वास्ते को महमा का निर्मार करती हैं, not the length of time, ना कि दुनिया में जीने की आवधी, एक बार पुनाहा पूरा सबस्ते हैं, हिंदी में, कि मनुस्त का जीवन उसके द्वारा जीए गए दिनों, महिनों और बर्सों की संख्या से नहीं मापा जाता है, बलकि उसके द्वारा किये गए कारियों और उसकी उपलग्यों से मापा जाता है, जीवन में वास्तविक महत्य अनवाव की मात्रा से नहीं, बलकि उसकी गुडवत्ता से है, महान प्रयासों के लिए समर्पे ते एक छोटा जीवन विच्छे कारियों में बिताए गए, सो से अधिक बरसों के लंबे जीवन से कहीं अधिक मूलवान हैं, हम बरसों में नहीं, बलकि कर्मों में जीते हैं, महानकारे, सांदार, विचार और अच्छी भावनाएं, चरत की वास्तेग महिमा का निर्मार करते हैं, ना कि दुनिया में जीन तो हमने अब छोटा छोटा आर्थ बताया था, पूरा आःठ इस तरीके से बनेंगा ठीके जोनों तरीकां से बता दिया जिसमें आपको अच्छा समझ में आए हर सब्द का अलग अलग से बताया और एक खट्टा भी बता दिया ठीक है अब इसके हमें पहले कोश्चन का हिंदी अज समझ लेते हैं क्या समझ लेते हैं हिंदी में हिंदी क्या है इसकी संसार है मन्स के जीवन को कैसे माखती है जो को हिंदी में अच मिल गया अब अंग्रीजी अपने आप मिल जाएगा संसार कैसे माखता है बताईए तो लिखा है यहां से लेखो यहां से मेंस लाइब इसका जीवन अधिक मूलवान है चोटा जीवन अधिक मूलवान है चोटा जीवन यह लंबा जीवन कौंसा फूटा जीवन आप जीवन ऑफ तर में रखना अशोर्ट लाइब हाह है प्राद लाइफ एक इसमौर्वेली जह लेजिए इसमौर्वेल्य पालिए जिवन में व्यक्ति को क्या करना पसंद करना चाहिए जीवन में व्यक्ति को क्या करना चाहिए को आप लिख सकते हैं वान यहां की सब्जक्त हो गया वन को यहां पर में लिखता हूँ वान जोड़ फिर टेफर टूडू वान जोड़ टेफर टूडू वर्क इन इस तरीका से देखो गए तीन नंबर आपको यहां मिल गए तो नो नंबर हो गया ना किलियर आपका कितना नंबर हो गया किलियर हो ठीक है आप देखो कि वाट थिंग्स मेक करेक्टर गलॉरियस कौन सी चीजें कौन सी बातें त्रत्य को गौराव शाली बनाती हैं यहां से लिख नोबल डीड इस्पलेंडड आउडिया जिन फाइंड सेंटिमेंट्स और रियल गलॉरी और करेक्टर ठीक है एतना लिखके वाट की जगा पर लिखके, इस तरीका से लिखना है तो पूरा पैसे से उतार कि आ गए वॉनिहार मौत्या वहां स्वातार होता है त्रेंध्य इंपॉटेंस के मतलब य? होता है महत्य होता है इसका मीनिंग्स बताना इसमें है सिगनिफिकेंस क्यों हो जाएगा कि जी रहा क्या कोई कथन नहीं है और आपके पड़ते जाओ सब स्वेड़ हो जाएगा अधिक और नहीं पड़ोगे तो फिर दिक्कत पढ़ेगी आप देखू आँगे आँगे है वाट इज मेंट बाई नोबिल इंडिवर क्या मतलब अच्छी काम विल महान प्रियास अब देखो बास्ताव में और इसका इंडिड का मतलब होता है बास्ताव में इंडिड का इंडिड का इंडिड का इंडिड क्या अंतर है इसके वास्ताव में और इंडिड का इसका मतलब होता है इन बर्क क्यूद का की अधिड काले का इंडिक और प्रॉह स्वाथय में जींड तरुवा इन जरी काले तो कोई एक लिखना है देख लोगे अगर ना बने तो कमेंट बाक्स में बताना तो मैं इसका वीडियो बना के आप लोगों को अच्छा रलभासा में प्रवाइड करा दूए अब देखो जी दुबारा आया है जी दुबारा आया है इस तरीका से लिखना तो पहले आप इसके रिखने कि द्धा एडिटर ऑफ हंदोस्तान कानपूर इस्तर सब्जक्ट रिखना तो यहां सब्जयक्ट भी लिख सकते हैं ठीक है जी पहला नमबर पर आपको यही इतना ही करना है इसके बाद आपको देखो लिख लिखा यहोगा आपने मोस्ट अब नमबने वेदान है आई व्यक्ट तूस्ते अब श्क्राइब छोटे छोटे बाक्त बनाते जाएं यह जैट की आई एम स्टुदेंट आफ क्लास 12 में का ख्षावारा का विध्यात थी हूं माई एक्जाम इस गोईंग ओन मेरी परेक्षा चाल रही है यह इस दा क्यों प्रेंड ब्रेक्डाउन तीक है और एलेक्ट्रिक सप्लाई इन वाई कालोनी में विधुत अपूर्ती की समस्या है आई कंप्लेंड में सिकायत की यह इसकी सिकायत की वट दियर इज नू यूज ऑप लेकर इसका कोई लाव ही नहीं हुआ है प्लीज पब्लिस इस नीज इ अगर आपने इसके दो तीने अप्लिकेशन देख लिए तो आपको अच्छे सब लगने लगेंगे अगर पहला देखाया तो हो सकता है कठन लगी लेकर अगर आपने दो तीने अप्लिकेशन इसके देख लिए तो आपको भी सरल लगने लगें थैंक्यू सर लिखिए और फ C choose the correct option to answer the following question government run by the representative of the pupil is called क्या कहेंगे यूभ्यक्तियों के सासर हो क्यों कहेंगे जोकतंत्र वेशिव क्या कहते हैं जोकतंत्र भारत में की तंत्र लोक तंद्र लोक तंद्र लोक तंद्र लोक तंद्र देमोक्रेस्ट इस प्रेज रंडाउन इसका मतलब हो जाएगा कि तू भी इन पूर है स्वास्त से कम जो तू भी इन्पूर है संद्र शरी कंडाउन स्वास्त गर जाना जोड नहीं लगाना स्वास्त गर जाना अब है जो अशल नेम फ्रेंक स्वास्त प्राम आफ्र्या नुए रस इस पहल लिए आवाट्र watts पैज्वाड्मुट कर जाना चाहिए लिए इस पोक है फिल कर बोलाए अल्वेज ऍीक अतरत का है गलत है यहां पर ए जह मैंद भूरिज थीट ऊतरत एतरोत तो दूना चाहिए तरू होना चाहिए क्या होना चाहिए ज्लुप अल्वेज इसपीक अतरत अन्तोनी इंतोने अपर बैटर का बलाम सब्सक्त क्या होगा बैटर यहां पर दस नमबर आपको लुखिए यहां पर दस नमर आपको यहां तुमर इंटो इंडिर्ट नरी संट्रिशन बना ना इस तरीका से तोड़ा हूं आपको थोड़ा सा इसको मैं प्रिच कर दूँ कर रहा हूं इसको मैं लिएगा मिकल सा तो आई रीत इस्टरीड दूसरा, he said to her friend, we cannot be quite happy here, set to बदलेगा टोल में, कॉमा की जगा that, बदलेगा दे में, cannot का हो जाएगा, could not, फिर का हो जाएगा, tear का हो जाएगा, he told her friend, रोल्ड, हर फ्रेंड, क्यगा, at, set, k, could not, white, key, का हो जाएगा, tear, set, set, yes, two में से एक करना पड़ता है, two में से क्या करना है, एक करना है, आँगे दिखेंगे, some blind anyone of the following, two में से एक करना है, his brother died, उसका भाई मर गया, he hears the news, उसने खवार सुनी, he phentered और मूर्षित हो गया, अपने भाई की मेत्ट्यू की खवार सुनकर, वह मूर्षित हो गया, आप बना सकते हो, कर यूचित है को ऱहिए उसकाच काच करहा सुना है, युजधर देगे कार मूर्षित हो गया, युजधर बना सकते हो साथा छाने बना सकते हिए बना सब्स्टित हैłeस से मूर्षित हो गया, अब यह जीना करने तो कम्प्लेस कर लो तो आल दो लगा दो यहां क्या लगा दो दुबारा आया है लिए अब यहां पर पेसे बना योर फैलियर है तुम्हारे अस्फलता ने मुझे आज से सकित कर दिया कि आफ कि अफिट्व टाया है एट लग जायेगा जहां हो जायेगा टी ऑफिर तेअज में झींट इस टॉक्ड आप सब्सक्राइब ऑग्ड एट जूर टीच यह के लोट्वारि गेंडियर इनिवरवर देटेड्व बनाना है तो वाट गेलोरी वहाट सही बन जाएंगे दियर गेलोरी की जगह क्या हो जो हो जो एक करना है आई आइम टायर्ड ओफ जगह क्या होना चाहिए यह सीनिया देन की जगह क्या होना चाहिए वे आंगे एफेक्ट और एफेक्ट चेक और चेक क्या मन होता बैंक की चेक बैंक क्या है अश्वी आई जांचना चेक माइक तो रिदी गई यह पॉंच नंबर में इसको मैंने सब्सक्राइब किया है प्राता काल का समय था प्राता का समय था थो एसे बनेगा इट वाज वर्निंग टाइम वाज वर्निंग टाइम थंडी हवा हवा चर रही थी थो थंडी हवा क्या होता हा अश्वी क्पूल्ड विंड वाज राजकुमार सलीम और वीडवल के साथ इअकबर टहली चल दिया राजकुमार सलीम और वीडवल के अकबर अकबर चल लिया वेंड फूर वाक टहलने के लिए चल लिया विथ प्रिंस सलीम एंड वीडवर ठीक है कुछ देरवार आफ्टर सम टाइम वे एक तालाब किनारे पहुंचे दे रीजड नियारा पॉंड भी लगा सकते हैं तालाब का पानी बहुत साफ था वाटर Anand was very clean, तो इसलिए एकबत ने स्नान करने का निश्चे किया आइकबर ने रिस्टर लिया निस्टर किया तु वाथ करने का दिक अकबर ने स्नान करने का चांद Conventionら राजक मार शलीं सेंग भी नहाने के तो प्रेंस सलीम वाट रेडी तयार हो गए तो वाथ नाथ उन्होंने अपने कपड़े उतारी तो रही टुक आप उतारी हिज क्लाथ अपने कपड़े टुक आप इस क्लाथ और विर्वल को दे दी एंड गव तु विर्वल जो उस समय शना नहीं करना चाहता थी नहीं करना चाहता नहाते समय वाइल वाइल अक्बर ने भीडवल से कहा तो अक्बर तुम्हारे पास एक गधे का बोज है, you have load of an ass, तुम्हारे पास एक गधे का बोज है, वीरबर ने उत्तर दिया तो वीरबर रपलाइट, नहीं सरकार, no sir, दो गधोंका है, I have load of two asses, वीरबर के सब्दों पर अकबर हस्पड़ा, अकबर लाफ्ड एड़ बैट्स ओ वीरबर लेकिन वट लाचकुमा सरीनिम करोदित हो गए, प्रिंस सलीम विकेम एंग, ठीक है, यह आपको जतना इक ग्रामर का पोशन साट नंबर का था, तो मैंने आपको करवा दिया है, ठीक ह आपको समझ में आया होगा, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि ऐसे वीडियो आपको समय पर सबसे पहले मिले, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, और हाँ सेर जरूर कर दो, ठीक है, के लिए गबावर बहुत धन्यूदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद